Hello everyone, फिर से एक नई वीडियो में आपका वेलकम है। अगर आपका bank of baroda में अकाउंट है तो घर बैठे आप बिल्कुल इजी प्रोसेस के साथ इंटरनेट बैंकिंग आप registration कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग रहने से आपको ढेर सारे फीचर्स देखने को मिल जाता है, जैसे कि बैलेंस इंक्वायरी, फंड ट्रांसफ़र और statement, ATM card, pin generation, account transfer, ऐसी ढेर सारी सर्विसेज आपको इंटरनेट बैंकिंग में देखने को मिल जाता है। आपको ब्रांच वगैरह विजिट नहीं करना है, आप अपने मोबाइल फ़ोन और कंप्यूटर से ये सारा एक्सेस कर सकते हो। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें फ्रेंड, हम आपको bank of baroda में इंटरनेट बैंकिंग को registration करने का पूरा complete process बताने वाला हूँ। और अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साइड में बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर ले। इसी तरह हम आपके लिए बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहूँगा। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So friends, bank of baroda के ऑफिशियल पेज पे आपको आ जाना है। इस पेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाके इस पेज पे विजिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रिटेलर यूजर और कॉपरेटर यूजर। तो फ्रेंड्स आपको रिटेलर यूजर पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। फ्रेंड्स आप इंटरनेट बैंकिंग को ब्रांच विजिट करके भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं और अपने डेबिट कार्ड के थ्रू भी आप registration कर सकते हैं। यहाँ पे आपको online registration using debit card लिखा गया है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम अपने डेबिट कार्ड से इंटरनेट बैंकिंग को registration करेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे कैप्चर कोड दिया गया है, इस कैप्चर कोड को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको अपने एटीएम कार्ड का नंबर फिल करना होगा 16 डिजिट। और नेक्स्ट यहाँ पे एक्सपायरी डेट आपको फिल कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे एटीएम पिन नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कैप्चर कोड दिया गया है, कैप्चर कोड को आप यहाँ पे फिल करेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम सभी डिटेल्स को फिल कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम वैलिडेट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप यहाँ पे फिल करेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पे एक रेफरल नंबर दिया गया है, इस रेफरल नंबर को आपको नोट करके रखना है, बाद में आपको ज़रूरत पड़ेगा इसका। तो चलिए यहाँ पे हम ओटीपी को फिल कर देते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे आप सेकेंड स्टेप पे आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नेम देखने को मिल जाता है और नेक्स्ट यहाँ पे आपका एड्रेस रहेगा। इसके बाद यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देखने को मिल जाता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे यूज़र आईडी लिखा गया है, तो आपको यहाँ पे यूज़र आईडी क्रिएट करना है। तो यहाँ पे आपको अपना यूज़र आईडी क्रिएट कर लेना है और इसको नोट करके भी रखना है। तो यूज़र आईडी मैं यहाँ पे क्रिएट कर लिया हूँ। इसके बाद यहाँ पे लिखा गया टाइप ऑफ फैकल्टी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, व्यू एंड ट्रांजैक्शन राइट, मतलब आप अपने इंटरनेट बैंकिंग को लॉगिन करके देख सकते हैं और ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट ऑप्शन है व्यू राइट ओनली, यहाँ पे आप लॉगिन करके सिर्फ देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आ जाते हैं। यहाँ पे आपको दो password क्रिएट करना होगा, साइन इन password आपको क्रिएट करना है और नेक्स्ट ट्रांजैक्शन password आपको क्रिएट करना होगा।
जो भी password रहेगा आपका स्ट्रांग रहना चाहिए, alphabet, digit, special character, lower case, upper case. तो चलिए यहाँ पे हम password को क्रिएट कर लेते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं password को मैंने क्रिएट कर लिया। कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर देता हूँ। User ID has been successfully create and password are set. तो यहाँ पे आपका password सेट हो गया है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना यूजर आईडी देखने को मिल जाता है। तो इसके बाद आपको गो टू लॉगिन पेज पे क्लिक कर देना है और जब आप इस पर क्लिक करेंगे आप अपना यूजर आईडी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। चलिए यहाँ पे हम यूजर आईडी को फिल कर देते हैं। यूजर आईडी फिल करने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे जब आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट आपको यहाँ पे साइन इन password आपको इंटर कर देना होगा जो आपने क्रिएट किया था। इसके बाद यहाँ पे कैप्चर कोड दिए गए, इस कैप्चर कोड को आपको यहाँ पे फिल कर देना है और नेक्स्ट आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो लॉगिन पे मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया, एनरोल नाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर देना होगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको पर्सनल मैसेज आपको यहाँ पे फिल कर देना है कुछ भी। यहाँ पे 15 क्वेश्चन दिए गए, ओनली 5 क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। 5 क्वेश्चन का आंसर दे करके आप password को रीसेट कर सकते हैं जब भी आप password को भूलते हैं। यहाँ पे हम क्वेश्चन का आंसर दे दिए हैं और इसके बाद यहाँ पे आपको सेट password देखने को मिल जाता है। सबसे पहले एग्जिस्टिंग साइन इन password आपको इंटर कर देना होगा जो आपने password सबसे फर्स्ट में क्रिएट किया था। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको साइन इन न्यू password आपको क्रिएट करना होगा और इसके बाद retype new sign in password आपको इंटर कर देना है। और नीचे यहाँ पे ट्रांजैक्शन password आपको फिल कर देना होगा। ट्रांजैक्शन password आपने पहले ही क्रिएट किया था उसी को आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं password को मैंने इंटर कर दिया है। इसके बाद आपको रजिस्टर्ड पे क्लिक कर देना है। The password is changed successfully, your request has been submitted successfully. यहाँ पे हमारा password चेंज हो गया है और इसके बाद रिक्वेस्ट भी सबमिट हो चुका है। इसके बाद आपको लॉग आउट पे क्लिक कर देना होगा। लॉग आउट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज ओपन हो गया है। सबसे पहले यहाँ पे आपका यूजर आईडी रहेगा। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर कर देना होगा। और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर करने से पहले आपको नाइन वन फिल कर देना है और नेक्स्ट यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर फिल कर देना होगा। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं फ्रेंड्स। और इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आपको साइन इन password एंटर कर देना होगा और नेक्स्ट यहाँ पे कैप्चर कोड दिए गए, इस कैप्चर कोड को आपको फिल कर देना है। इसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं bank of baroda का इंटरनेट बैंकिंग हमारा लॉगिन हो गया है। चलिए यहाँ पे हम अकाउंट पे चलते हैं। यहाँ पे हमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल जाता है इंटरनेट बैंकिंग में। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं। ऑपरेटिंग अकाउंट्स, डिपॉजिट अकाउंट और लोन अकाउंट और पीपीएफ अकाउंट और यहाँ पे अकाउंट एक्सेस, यहाँ पे ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको ट्रांसफ़र का फीचर्स देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
तो यहाँ पे ये भी फीचर्स देखने को मिल जाता है। इसके बाद बिल पेमेंट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है और इसके बाद सर्विस का भी फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्विस में आप यहाँ से अपना डेबिट कार्ड का पिन चेंज कर सकते हैं और सर्विस रिक्वेस्ट लिखा गया है, जनरल सर्विस लिखा गया है। ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप bank of baroda का इंटरनेट बैंकिंग आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कर दीजिए लाइक, और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए, चैनल से आपको कुछ नॉलेज मिलता है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और गाइस अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए, मैं इस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा फ्रेंड। तो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।